Hello students, welcome to the channel of KV TEACHERS GUILD. बच्चों, आज इस वीडियो में हम सेकंड क्लास इंग्लिश की एक नई पोएम शुरू करने वाले हैं जिसका नाम है Zoo Manners. ज़ू हम एक ऐसी जगह को कहते हैं जहाँ पर बहुत सारे वाइल्ड एनिमल्स को रखा जाता है और लोग उन्हें देखने के लिए, उन्हें विजिट करने के लिए जाते हैं। हिंदी में इसे चिड़ियाघर कहते हैं। आप भी कभी गए होंगे या फिर कभी जाएंगे। तो ऐसी जगह पर आपको किस मैनर में बिहेव करना है, आपका व्यवहार कैसा होना चाहिए जानवरों की तरफ, ऑब्वियसली क्योंकि वहाँ पर बहुत सारे जानवर होते हैं, ये आपको इस पोएम में बताया गया है। तो ज़ू के क्या मैनर्स हैं ज़ू में जाने के, ये हम सीखेंगे। लेकिन उससे पहले आपकी पोएम में जो कुछ न्यू वर्ड्स आए हैं उनके मीनिंग आपको बता देते हैं, ताकि जब पोएम पढ़ें आप तो वो आपको ज़्यादा अच्छे से समझ में आए। उसके बाद पोएम को हिंदी में एक्सप्लेन किया जाएगा आपको, और फाइनली जो आपको चैप्टर के एंड में क्वेश्चंस दिए हुए हैं आपकी बुक में, उनके आंसर्स भी बताए जाएंगे कि आपको कैसे लिखने हैं। कहने का मतलब है कि आपकी बुक से ये पोएम इस वीडियो में बिल्कुल कवर हो जाएगी। शुरू करते हैं। अगर कोई भी बच्चा नया हो चैनल पर, आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। ओके, सबसे पहले वर्ड मीनिंग्स। पहला वर्ड है आपका ज़ू। ज़ू बोलते हैं हम चिड़ियाघर को, एक जगह जहाँ पर एनिमल्स को रखा जाता है, वाइल्ड एनिमल्स को, जंगली जानवर को। कुछ तो आपके डोमेस्टिक एनिमल्स भी है जो आपको घरों में भी मिल जाएंगे, जैसे काउ, बफेलो, गोट, शीप, है ना, डॉग्स। ये वहाँ पे नहीं मिलते, वहाँ पे जंगल में रहने वाले जानवर मिलते हैं जो अक्सर आपको कॉलोनी में आसपास कहीं दिखाई नहीं देंगे। नेक्स्ट है मैनर्स। मैनर्स मीन्स किस मैनर में आपको बिहेव करना है, मतलब व्यवहार करना है। केयरफुल, केयरफुल रहना, टेक केयर करना, सावधान रहना। नेक्स्ट वर्ड है वाइज। वाइज मीन्स समझदार। नेक्स्ट is hump. Hump आपको दिखा देते हैं तब आप ज़्यादा अच्छे से समझेंगे। वैसे कैमल की बैक के ऊपर जो एक उभरा हुआ पार्ट होता है उसे हम्प कहते हैं, जिसे कि आप हिंदी में कुबड़ भी कहते हैं। ये देखिए, ये है कैमल और ये है इनका हम्प। ओके, हम्प बहुत इंपॉर्टेंट है, इसमें ये अपना फूड स्टोर करते हैं। आप जानते हैं कैमल डेजर्ट में रहता है जहाँ पर खाना बहुत कम मिलता है, ग्रास इनको कम मिलती है, पानी भी कम मिलता है, तो कई दिनों तक ये बिना खाए बिना पानी पिए रह सकते हैं। तो हम्प में इनका फूड स्टोर होता है। ओके, और इसे हम कहते हैं हम्प, हिंदी में कुबड़। Next question is strutting. Strutting मतलब शान से चलना, बहुत प्राउडली जब आप चलते हैं उसे कहते हैं स्ट्रटिंग करना। नेक्स्ट is treat. Treat करना, किसी के साथ व्यवहार करना, किसी को कैसे आप ट्रीट करते हैं, किसी, अ, एक्ट करना, बिहेव करना किसी के साथ एक पर्टिकुलर वे में। तो ये है आपके न्यू वर्ड्स। चाहे तो पॉज करके एक बार फिर से आप देख लीजिए। जू चिड़ियाघर, मैनर्स व्यवहार, केयरफुल सचेत या फिर सावधान, वाइज होशियार समझदार, हम्प कैमल का बैक पे जो उभरा हुआ पार्ट होता है कुबड़, उसे हम्प कहते हैं। स्ट्रटिंग शान से चलना, ट्रीट करना किसी के साथ व्यवहार करना। और इसी के साथ हम आपकी पोएम शुरू करते हैं अब। Unit five, read and enjoy this poem. इस पोएम को पढ़िए और एंजॉय करिए। Zoo manners. Be careful what you say or do when you visit the animals at the zoo. Be careful मतलब सावधान रहिए, what you से और डू कि आप क्या कह रहे हैं या क्या कर रहे हैं। When you visit the animals at the zoo, जब आप एनिमल्स को विजिट करने के लिए ज़ू में जाते हैं, जानवरों को देखने के लिए एक चिड़ियाघर में जाते हैं, तो आप क्या कहते हैं और क्या करते हैं, इस बारे में आपको सावधान रहना है बहुत। और क्या करना और क्या करना है, क्या कहना है, वो आपको नीचे बताया जाएगा। Don't make fun of the camel's hump, he is very proud of his noble bump. कभी भी don't make fun, मजाक मत उड़ाइए ऑफ कैमल्स हम्प, कैमल के हम्प का। कई बार बच्चे जाते हैं ना और एनिमल्स के एक पर्टिकुलर पार्ट को देख के कि देखो वो क्या है उसकी कमर पे, हमारी पे तो नहीं होता, तो आप हंसते हैं। वो नहीं करना है बिल्कुल भी आपको, बिल्कुल मजाक नहीं उड़ाना है कैमल के हम्प का। He is very proud, वो बहुत प्राउड है, बहुत गर्व महसूस करता है, उसको बहुत अच्छा लगता है। ऑफ his Nobel bump, उसका जो नोबल इतना शानदार जो बम्प है, बम्प हम कहते हैं कोई भी चीज़ जो थोड़ी सी उभरी हुई है, बाहर की तरफ निकली है, मोटी है, उसको बम्प कहा जाता है। तो उसका जो इतना शानदार बम्प है ये, उसके ऊपर उसे बहुत गर्व है, उसे बहुत अच्छा लगता है। तो आपको उसका फन, मजाक नहीं उड़ाना है। ओके, एक चीज़ आपको पता लगी, ये नहीं करना है, बल्कि किसी भी एनिमल का मजाक नहीं उड़ाना है। Don't laugh too much at the chimpanzee, he thinks he is as wise as you और मी। कभी भी don't laugh too much, बहुत ज़्यादा हंसना नहीं है एट the chimpanzee, chimpanzee के ऊपर। चिंपैंजी देखा है आपने? ये देखिए, ये हैं चिंपैंजी, मंकी जैसे ही हैं कुछ। ये देखिए, ये हैं चिंपैंजी, ये पूरी फैमिली है, mother chimpanzee, father chimpanzee and baby chimpanzee. Okay, so आपको चिंपैंजी के ऊपर हंसना नहीं है। He thinks he is as wise as you और मी, क्योंकि चिंपैंजी ये सोचता है कि वो भी उतना ही होशियार है जितने, उतना ही समझदार है जितने आप या हम हैं। तो जितने आप होशियार है उतना ही चिंपैंजी भी है, तो उसको देख के हंसना नहीं है।
And the penguins strutting around the lake can understand remarks you make. And the penguins, ये होती हैं पेंगुइन्स, ये रही पेंगुइन्स। ये देखिए, वैसे ये पोलर रीजन में पाई जाती है, लेकिन जू में भी आपको मिल जाएगी। ओके, पेंगुइन के बारे में एक इंपॉर्टेंट चीज़ अगर आपको बताऊं, ये फ्लाइटलेस बर्ड होती है, मतलब कि ऐसी चिड़िया है जो उड़ नहीं सकती, लेकिन बहुत अच्छी स्विमर होती है। ये अपने पंखों का इस्तेमाल उड़ने के लिए नहीं बल्कि तैरने के लिए, स्विमिंग करने के लिए करती हैं। तो आपसे पूछा जाए कौन सी वो चिड़िया है जो उड़ नहीं सकती, ये है आपकी पेंगुइन्स। और जो पेंगुइन्स हैं जो लेक के चारों तरफ, एक झील के चारों तरफ आपको स्ट्रटल करते हुए दिख जाएगी, शान से चलती है ये बहुत। ये देखिए ऐसे बिल्कुल ह्यूमन बीइंग की तरह दो पैरों के ऊपर खड़े होके एकदम ऐसे, और इनकी, अ, जो स्ट्रक्चर है वो ऐसा लगता है इन्होंने कोई सूट वगैरह पहना हुआ है, कोई कोट पहना हुआ है। देखिए लग रहा है ना कोट वगैरह पहन के बहुत शान से एकदम ऑफिस जा रहे हो जैसे। तो ये जब स्ट्रटल कर रही हो, शान से चल रही हो, और आप इनके ऊपर कोई रिमार्क कर, करते हैं, मेक अ रिमार्क, कोई टिप्पणी करते हैं, कोई बात बोलते हैं इनके बारे में, they can understand, इन्हें वो बात समझ में आती है, इसलिए सोच समझ के बोलना है। पेंगुइन्स को जब भी आप देखें स्ट्रटल करते हुए तो उनके ऊपर कोई रिमार्क नहीं करना है, खराब बात उनके बारे में नहीं बोलनी है, because they can understand, क्योंकि वो हर बात समझती हैं। Treat them as well as they do you and you will always be welcome at the zoo. उनको वैसे ही ट्रीट करिए एज they do you, जैसे वो आपको करते हैं। जब आप जाते हैं ज़ू में, क्या वो आपका मजाक बनाते हैं या फिर आपको चिढ़ाते हैं? नहीं ना, एनिमल्स की बात हो रही है तो आपको भी उनके साथ वैसा नहीं करना है, उनको भी वैसे ही ट्रीट करना है जैसे वो आपको करते हैं, welcome करते हैं, आपको एंटरटेन करते हैं। And you will always be welcome at the zoo. और वो आपको हमेशा क्या करेंगे, आप welcome रहेंगे ज़ू में कभी भी जाने के लिए। ओके, तो ये है आपका Zoo Manners, किस तरीके से आपको किस एनिमल के साथ बिहेव करना है। यहाँ पर कुछ एक एनिमल्स का दिया है, बट ये सभी के लिए एप्लीकेबल है। आप कभी भी जाए किसी भी एनिमल को देखें तो किसी भी उसके बॉडी पार्ट पे टिप्पणी नहीं करनी है, मजाक नहीं बनाना है उसका, चिढ़ाना नहीं है उसको। ओके, फिर से एक बार पोएम को रीड करते हैं, उसके बाद हम क्वेश्चन आंसर्स पर आएंगे। Be careful what you say और do when you visit the animals at the zoo. Don't make fun of the camel's hump, he is very proud of his noble bump. Don't laugh too much at the chimpanzee, he think he is as wise as you and me.
And the penguins strutting around the lake can understand remarks you make. Treat them as well as they do you, and you will always be welcome at the zoo. और ये जो पोएम है आपकी, ये लिखी है एलिन मैथियास ने, ये इनके पोएट है। ओके, अब न्यू वर्ड्स देख लेते हैं। ये आपने प्राउड, अपने ऊपर गर्व महसूस करना, नोबल बहुत शानदार, बहुत महान, वाइस मतलब होशियार, पेंगुइन्स आपको दिखा दी है मैंने, एक फ्लाइटलेस बर्ड होती है, स्ट्रटल करना शान से चलना, रिमार्क करना किसी पर टिप्पणी करना। Okay, now some question answers. पहला क्वेश्चन है रीडिंग is fun में, what do you see at the zoo? आप जू में क्या देखते हैं? तो क्या दिखाई देते हैं आपको जू में? फर्स्ट का आंसर आप लिखेंगे we see many animals at the zoo. हमें जू में बहुत सारे एनिमल्स दिखाई देते हैं at the zoo. Next is what does the camel have on its back? Camel की बैक पर, पीठ के ऊपर क्या होता है? क्या होता है? हम्प। तो आप लिखेंगे camel have hump on its back. Camel की बैक पर हैज होना चाहिए वैसे यहाँ पर, camel has hump on its back. उसकी बैक पर हम्प होता है, उसका कुबड़ होता है, ऊपर की तरफ जो उभरा हुआ है पार्ट उसे हम्प कहते हैं। Let's talk. अब आपके लिए कुछ क्वेश्चंस हैं। Have you been to a zoo? क्या आप कभी जू गए हैं? अगर आप गए हैं तो आप यहाँ येस लिखेंगे, अदरवाइज नो लिखेंगे। Name the animals which you see in a zoo. Say the name in your own language and then in English. अगर आप कभी जू में जाते हैं तो आपको कौन-कौन से एनिमल्स देखने को मिलेंगे? हिंदी में, इंग्लिश में, दोनों में आपको उसके नाम बताने हैं। तो कौन-कौन से एनिमल्स मिलते हैं जू में? जू में आपको एलिफेंट्स मिलेंगे, giraffe, lion, monkey, chimpanzee, bear भी मिलेगा, क्रोकोडाइल्स, पैंडा। आपको बहुत सारी बर्ड्स भी देखने को मिलती है, राइनो, डियर, है ना। तो ये बहुत सारे एनिमल्स अगर आप कभी जाते हैं आपको जू में देखने को मिलेंगे। इसके अलावा आपने कोई और एनिमल देखा हो आप वो भी लिख सकते हैं। Name the animal you like the most. कौन सा एनिमल आपको सबसे ज़्यादा पसंद है और क्यों, रीज़न भी बताना है। तो ये आप ज़्यादा अच्छे से आंसर दे पाएंगे। कौन सा एनिमल आपको पसंद है? टाइगर पसंद है क्योंकि वो बहुत ब्रेव होता है, फास्ट होता है, या फिर चीता पसंद है क्योंकि फास्टेस्ट एनिमल है, या फिर लायन और डॉग पसंद है क्योंकि वो फ्रेंडली होता है, जो भी एनिमल आपको पसंद हो, या फिर काउ पसंद है क्योंकि वो हमें मिल्क देती है, तो वो आप यहाँ पर लिख देंगे। Did you feed any animal at zoo? Should we tease animals? क्या आपने कभी किसी ज़ू में एनिमल को फीड किया है, खाना खिलाया है? अगर खिलाया है तो आप येस लिख देंगे। क्या आपको एनिमल को टीज़ करना चाहिए, उनको परेशान करना चाहिए? बिल्कुल नहीं करना चाहिए, नो। आप किसी को भी टीज़ करते हैं, आपको कोई परेशान करे स्कूल में, आपके फ्रेंड्स या फिर क्लासमेट्स या फिर बड़े कोई सीनियर्स हो आपके स्कूल में, तो आपको कैसा लगेगा? अच्छा फील नहीं होता है। एनिमल्स भी वैसा ही फील करते हैं। तो किसी को भी एनिमल्स की बात नहीं है, टीज़ कभी नहीं करना चाहिए। Let's listen. Listen and put a tick against the word that the teacher says. In words की प्रोनाउंसिएशन आपको सुननी है बहुत अच्छे से। ये लिखा है it, at, think, thank, fun, fan, much, match, well, wall. Okay, तो आपकी पोएम में जो वर्ड्स आए हैं उसमें एट आया है, think, fun, much and well, तो इन पे आप टिक कर देंगे क्योंकि यही वर्ड्स पोएम में यूज़ हुए हैं। बाकी प्रोनाउंसिएशन कैसे होगी इनकी ये मैंने बता दिया है। से अलाउड, ये वर्ड्स आपको बोलने हैं और जो बोलने को कहा जाए उनको बोला करिए, आपकी प्रोनाउंसिएशन अच्छी होगी। Bump, hump, dump, crowd, crow, cloud, claw, noise, prize, size, pies, flies. Okay, let's sing and act. Sing करना है आपको, गाना है और एक्टिंग करनी है। This elephant walks like this and that, he is so tall and so fat. ये एलिफेंट इधर उधर करके चलता है और बहुत टॉल है, बहुत फैट है। He has no fingers, he has no toes, but oh my goodness what a big nose. इसके ना उंगलियां हैं ना ही पैरों की उंगलियां हैं, टोज हैं, लेकिन ओ माय गॉड इसकी नोज कितनी बड़ी है। Make sentence using this and that. This और दैट को यूज़ करके अब आपको कुछ सेंटेंस यहाँ पर बनाने हैं। This is my pencil, that is your book, your book. This is an elephant, ये एक एलिफेंट है। एंड that is, वो क्या है? That is a giraffe, वो एक जिराफ है।
Okay, तो this and that को you, this मतलब यह है, that means वह, वो। आप यहाँ पर कुछ सेंटेंसेस अपनी तरफ से भी बना सकते हैं। नेक्स्ट है let's write a visit to my village. आपको आपके गांव में विजिट करना है और नीचे कुछ ब्लैंक्स दिए हुए हैं, उनको फिल भी करना है। आपके वर्ड्स हैं horses, village, cat, dogs, milk, kittens, hay, pond, grandmother, cow, cock and hen. Okay, in June we went to a, June में हम कहाँ गए? एक विलेज। विलेज मतलब होता है गांव। हम एक गांव में गए जून में। वेयर my dash lives, जहाँ पर कौन रहती है? मेरी ग्रैंड मदर रहती हैं, आपकी नानी रहती है जहाँ पर, वहाँ आप गए छुट्टियों में, आप जाते भी होंगे उनके पास। She has a farm, उनके पास एक फार्म है, फार्म जहाँ पर कुछ एनिमल्स रहते हैं, पेड़ होते हैं बहुत सारे। ऑन हर फार्म, उनके फार्म पर there are many animals, बहुत सारे एनिमल्स हैं। There are to, वहाँ पर दो क्या हैं, ये क्या दिख रहे हैं आपको? हॉर्सेस, घोड़े, वहाँ पर दो घोड़े हैं। अ डैश, ये क्या है? एक कैट है। विद इट्स किटन, और उसके दो किटन भी हैं, दो बिल्ली के बच्चे भी हैं। थ्री डॉग्स, तीन डॉग्स हैं। वन हेन, एक हेन है। As well as a cock, और एक मुर्गा भी है। ये कितने सारे एनिमल्स हैं। एंड अ काउ, और एक गाय भी है। ये सारे एनिमल्स ग्रैंड मदर के फार्म के ऊपर है। एवरी मॉर्निंग, हर सुबह, she feed her animals with hay, वो अपने एनिमल्स को हे मतलब घास खिलाती हैं और मिल्क या फिर उन्हें दूध पिलाती है। जैसे कि डॉग वो तो, या फिर कैट वो तो घास नहीं खाते तो वो मिल्क पियेंगे, लेकिन कुछ घास भी खाते हैं। They drink water from a dash on the farm, और फार्म के ऊपर क्या है? एक पॉन्ड है, एक तालाब है जहाँ से सभी एनिमल्स पानी पीते हैं। Composition corner, look at the picture and fill in the blank. Picture को देखिए और ब्लैंक्स को फिल करिए। Lines, flowers, buzzed, to be buzzed. Okay, this is dash, ये क्या है? आप साइड में पिक्चर्स में दिखाई दे रहे हैं आपको। This is a bee, ये एक बी है, एक मधुमक्खी है। It has dash on its wings, इसके विंग्स के ऊपर क्या होती है? लाइंस होती हैं, पंखों के ऊपर लाइन आपको दिख रही है बीज के। It has dash antennas, इसके कितने एंटीनाज होते हैं? एंटीना हम इन्हें कहते हैं। ये आप सर के ऊपर देख रहे हैं, बी के सर के ऊपर जो ये दो होते हैं ऐसे, इनको एंटीना कहा जाता है। इसके पास दो एंटीनाज हैं, two antennas. Next is it buzzes round the dash, ये किसके चारों तरफ बज करती है? फ्लावर्स के, क्योंकि फ्लावर्स से नेक्टर लेके ये हनी बनाती है, शहद बनाती है। It dash and dash and come to the zoo, ये करती है it buzzed and buzzed, सारा दिन बज करती रहती है। बज बोलते हैं हम बी की साउंड को, buzzing.
And came to the zoo और फिर जू में आ जाती है। Let's do अब आपको यहाँ पर कुछ करना है। Help the bee to reach its home bee को उसके घर तक पहुँचाइए। What are the things that you met on the way which rhyme with bee आपको रास्ते में कौन कौन सी चीज़ें मिली जो कि बी के साथ मैच करती हैं? ओके, बी को पहले घर तक पहुंचाते हैं। पहले P tree key coffee and then उसका हाउस। तो कौन कौन सी चीज़ें हमें मिली? बी से राइम करनी चाहिए। हमें मिला P tree key and coffee. तो ये कुछ वर्ड्स हैं जो बी के साथ राइम भी करेंगे। B P tree key coffee. Look at the pictures and fill in the blank. Picture को देख के ब्लैंक्स आपको फिल करने हैं। कुछ एनिमल्स के नाम यहाँ पर दिए हुए हैं। ये है lion L I O N ये है tiger T I G E R ये है wolf W O L F wolf ये है डियर ये है जैकाल जिसको आप गीदड़ बोलते हैं हिंदी में, ये है आउल उल्लू, ये है monkey K E Y monkey ये है बेयर भालू, ये है चिंपैंजी और ये है जिराफ। ओके स्पेलिंग्स आप ज़रूर लर्न कर लेंगे इन सभी एनिमल्स की एग्जाम में आपको पूछी जा सकती है। Okay let's make the noise that animals make. Animals कौन कौन सी नॉइज करते हैं? Roar like a lion, bark like a dog. Okay, neigh like a horse, moo like a cow, quack like a duck, chirp like a sparrow, bleat like a goat, chatter like a monkey, grunt like a pig, hiss like a snake. आपको यहाँ पर कुछ एनिमल्स और उनकी साउंड दी हुई है। लायन की साउंड क्या होती है? रोर, शेर दहाड़ता है, डॉग बार्क करता है, काउ मुँह करती है, हॉर्स नी करता है, डक क्वैक करती है, स्पैरो चॉप करती है, मंकी चैटर करते हैं, स्नेक की साउंड होती है हिस, गोट ब्लीट करती है एंड पिग ग्रंट करता है। Join the dots and complete the name of the animal. इसके डॉट्स को आपको ज्वाइन करना है ऐसे और इन एनिमल का नाम बताना है। ये कौन है जो अभी आपको दिखाई नहीं देंगे कहीं भी, क्योंकि एक्सटिंक्ट हो गए हैं, ख़त्म हो गए हैं। पहले ये होते थे, आपने शायद इनकी मूवी देखी हो। और ये हैं हमारे डायनासोर, डायनासोर। ओके, चलिए स्टूडेंट्स, इसी के साथ आपका चैप्टर फिनिश होता है। नेक्स्ट आपको राइटिंग की प्रैक्टिस दी हुई है, इसको आप ज्वाइन करके वर्ड्स को इसको कंप्लीट करेंगे। That's all for now. Hopefully poem आप सभी को बहुत अच्छे से समझ में आ गई हो। क्वेश्चन के आंसर्स कैसे करने हैं वो भी आपने देख लिए होंगे। Thank you so much for watching. Quiz इसकी अपलोड की जा चुकी है, आप प्रैक्टिस कर लीजिएगा। वर्कशीट बहुत जल्दी अपलोड कर दी जाएगी। Okay, thanks again.